जय किसान भाइयों, मेरा नाम सुंदर सिंह है, मैं Partappur ब्लॉक से हूँ, जिला सूरजपुर पड़ता है। तो वो संता सहभागी वाले आए थे और लोकल धान के बारे में बताए। उसके बाद मैं भी कुछ धान लिया था जिसमें राम जीरा, लोहंडी और लजनी सुपर रेड ऐसे दो तीन वैरायटी का और एक जीरा फूल लिया। उसके बाद उसको उपचार करने के बाद नर्सरी किया। नर्सरी करने के बाद मैं इधर इसको एस I S R I विधि से लगाया हूँ धान को। उसके बाद बीडर वीडर चलाया और बीमारी लगा था तो ब्रह्मास्त्र, हांडी दवाई और कुछ कुछ जैविक खाद जो होता है उसको डाले थे। तो अच्छा हुआ है धान और दूसरे धान के तुलना में। खेत में ये रामजीरा है और इसका बाली भी बहुत लंबा लंबा है, मतलब छः इंच समथिंग है इसका लंबाई। तो इस बहुत बढ़िया उत्पादन हुआ है और ये लोकल है तो इसमें ज़्यादा खाद वाद डालने का ज़रूरत नहीं रहता है। और इसके तुलना में हाइब्रिड थोड़ा सा कम हुआ है। तो चलिए मैं आपको हाइब्रिड का खेत को दिखाता हूँ, उसमें थोड़ा सा कम हुआ है इसके तुलना में। ये देख सकते हैं ये वाला हाइब्रिड धान है और बीडर नहीं चलाने से देख सकते हैं बहुत बड़ा बड़ा घास हो गया है इधर। और इसमें थोड़ा बाली इसका भी छोटा छोटा है, तीन चार इंच का है और उतना उत्पादन नहीं हुआ है जितना होना चाहिए। खाद भी ज़्यादा लगता है। और वो लोकल धान इधर देख सकते हैं, इधर लोकल वाले में एक भी बंद नहीं दिख रहा होगा घास फूस। इसमें बीडर चलाए थे तो पूरा घास साफ हो गया है और बढ़िया गछरी भी निकला है और बाली भी बढ़िया लंबा लंबा है, देख सकते हैं। शिवपुर नाला है, इसमें ऊपर ऊपर में मतलब ये पाँच पाँच दस दस मीटर के अंदर में ही बना है एल बी सी डी। उसके बाद गेबियन स्ट्रक्चर तीन ठो बना है इस नाले में और स्टॉप डैम भी है। तो इससे क्या है, पानी थोड़ा रुकता है, जिसके कारण हम पहले एक ही दो खेती कर पाते थे, अभी तीन से चार खेती कर लेते हैं। और इसका मतलब पहले इधर कम किसान लोग मतलब फ़ायदा ले पाते थे, अब इधर ज़्यादा मतलब दस बारह किसान लोग और भी अधिक लगाते हैं खेती वेती, तो इसमें पानी अधिक रहता है, इसलिए ज़्यादा खेती कर पा रहे हैं। और मतलब पहले की तुलना में अभी लोकल धान ही ज़्यादा लगाऊँगा, हाइब्रिड नहीं लगाऊँगा, क्योंकि इस बार बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है और बहुत बाली भी मरा और उत्पादन भी उतना ज़्यादा नहीं हुआ जितना ज़्यादा होना चाहिए, इतना मेहनत करने के बावजूद। तो लोकल धान नेक्स्ट टाइम से ज़्यादा लगाने की कोशिश करूँगा और अच्छा उत्पादन के लिए लोकल धान ही लगाएँ, मेरा सुझाव तो यही रहेगा। क्योंकि पहले लोकल जो लोकल धान है इसमें जैविक खाद डालते हैं और इसमें खर्चा कम होता है, और हाइब्रिड में ज़्यादा खर्चा भी लगता है, उसमें खाद और बहुत सारे कीटाणु मतलब उसमें बीमारी लगता है, तो रासायनिक खेती मतलब रासायनिक खादों का उपयोग किया जाता है, जिसके कारण हम लोग उसको खाने में उपयोग करते हैं और बहुत सारी बीमारी भी होता है और लंबे समय तक जीवित नहीं रह पाते। और लोकल धान की बात करें तो लोकल धान बहुत लंबे समय तक भी चलता है, इसको हर साल नया नहीं खरीदना पड़ता है, इसको एक ही बार लगा दिए और उसी को उपचार कर करके अब कईयों साल लगा सकते हैं, जबकि हाइब्रिड को नहीं लगा सकते। तो हाइब्रिड की तुलना में लोकल लगाना बेटर रहेगा, पहले जैसे लगाते थे वैसे, और लंबे समय तक इसको खा करके स्वस्थ भी रह सकते हैं। तो thank you, इतना ही मैं बताना चाहता था। जय जोहार, जय किसान।